हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका study 1.2 में। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि मजदूरी का हिसाब कैसे करते हैं। यहाँ पर एक सवाल है, कोई व्यक्ति एक महीना में छः हज़ार रुपया कमाता है तो बारह दिन में कितना कमाएगा? दोस्तों इसी टाइप के सवाल आज के वीडियो में करेंगे, बिल्कुल आसान तरीका से। वीडियो को कंप्लीट देखना, आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। इसमें पूछा है एक महीना में छः हज़ार रुपया कमाता है तो बारह दिन में कितना कमाएगा। दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूं कि एक महीना में एक महीना में अट्ठाईस दिन, उनतीस दिन, तीस दिन और इकतीस दिन होता है। ये अट्ठाईस दिन भी होता है, उनतीस दिन भी होता है, तीस दिन भी, इकतीस दिन भी। लेकिन हम इस टाइप के सवाल में तीस दिन को शामिल करेंगे। इसमें पूछा है एक महीना में छः हज़ार रुपया, मतलब तीस दिन में छः हज़ार रुपया कमाता है। तो सबसे पहले हम एक दिन का निकालेंगे। तो एक दिन का निकालने के लिए हम तीस से छः हज़ार में डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ पर जाएगा तीस दूनी साठ, ये कैंसिल हो जाएगा, यहाँ दो जीरो तो यहाँ दो जीरो लिख देंगे, तो दो सौ रुपया आ गया। तो मतलब एक दिन में वह दो सौ रुपया कमाता है। जिसमें पूछा है बारह दिन में कितना कमाएगा, तो क्या करना है, दो सौ से बारह को गुना कर देंगे तो ये आ जाएगा चौबीस सौ रुपया। मतलब ये व्यक्ति बारह दिन में चौबीस सौ रुपया कमाता है। दोस्तों इसी टाइप के एक और सवाल करते हैं, इससे अच्छे क्लियर हो जाएगा। दूसरा सवाल है, कोई व्यक्ति एक महीना में बारह हज़ार रुपया कमाता है तो वह एक महीना दस दिन में कितना कमाएगा। इसमें पूछा है एक महीना यानी तीस दिन में बारह हज़ार रुपया कमाता है, तो एक दिन का निकालेंगे तो एक दिन का बारह हज़ार से तीस से डिवाइड कर देंगे, तो ये एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, इसको इसे काटेंगे तो यहाँ जाएगा चार सौ रुपया। मतलब एक दिन में वो बंदा चार सौ रुपया कमाता है। यहाँ पूछा है एक महीना दस दिन में, तो एक महीना का पता है बारह हज़ार रुपया, दस दिन का निकालना है, एक दिन का निकाल लिया चार सौ रुपया, तो दस दिन का आ जाएगा चार सौ गुने दस, ये आ जाएगा चार हज़ार। तो दस दिन में चार हज़ार रुपया कमाता है और एक महीने में बारह हज़ार, दोनों को जोड़ देंगे, बारह हज़ार प्लस चार हज़ार, तो ये आ जाएगा सोलह हज़ार रुपया। यानी एक महीना दस दिन में वो बंदा सोलह हज़ार रुपया कमाता है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, आपको समझ आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा देना। धन्यवाद।